Hello everyone, this is Rajendra Meena, Assistant Professor in Botany from Corment College बारा. विध्यारतियों, B.Sc. Part 2nd, Biology के अंतरगत, Paper 3 में हम Unit 3 का अध्यार कर रहे हैं। उसमें आज हम पर्ण की आंत्रिक सरचना का अध्यार करेंगे। जैसा मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया है कि बच्चों डाइकोर्ट्स और मोनोकोर्ट्स में अलग-अलग प्रकार की पर्ण पाई जाती हैं। तो फर्स्ट है कि उनकी आंत्रिक सरचना में भी पर्याप्त अंतर रहता होगा। तो इस लेक्चर के माध्यम से हम एक बीच पत्री और द्वी बीच पत्री पादपों की जो पर्ण है कि आंत्रिक सरचना का अध्यन करेंगे। और अगले लेक्चर में हम एक बीच पत्री और द्वी बीच पत्री पादपों की जो पर्ण होती हैं। उनमें क्या differences पाई जाते हैं, क्या अंतर होते हैं, क्या भीविदन पाई जाता है, उसका हम अध्यन करेंगे। ठीक है बच्चों, तो आज का जो lecture है वो हम स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन शेयर कर रहा हूं मैं। ठीक है बच्चों, यह हमारे आज का topic है। तो बिना समय गवाए हम स्टार्ट करते हैं इसको। ठीक है उसे पहले बेसिक देख लेते हैं। जो परण की सलचना होती है बच्चों वह मुख्य रूप से एपीडर्मिस, मीजोफिल और समवहन पूल इनके द्वारा निर्मित होती है। कहने का मतलब यह है कि परण की जो आंतिक सलचना है उसमें मुख्य रूप से तीन भाग पाये जाते हैं। फर्स्ट है आपका एपीडर्मिस दूसरा है आपका मीजोफिल और थर्ड है आपका वेस्कुलर बंडल्स ठीक है। दिवीबीश पत्री हो या एक बीश पत्री परण हो कि तीनों भाग आवक्षक रूप से उसमें पाये जाएंगे। ठीक है बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अध्यन करते हैं किसका। एपिडरमिसका तो सुरक्षा के लिए क्यूटिकल युक्त एक इस तरिय उ configure औवन निचली अधिक्र्म पाये जाती है। पा या बच्चों सुरक्षा के लिए पर्ण है उसकी न।क्रार्च पर्ण हो करते हैं। क्यूटीकल युक्त एक इसतरी उंपरी वै निचली अदिचर्म पायाती है ठीक है द्वाप्त म ? इआक सु लक्षा के लिए उंपरी एवे निचली अदिचर्म पायाती है तथा आवश्यक्ता नुसार यह एपीडर्मिस बहु इस तरह यह हो सकती है ठीक है जो जो डोर्सी वेंटरल लीफ होती है हमने पहले पढ़ा है डोर्सी वेंटरल लीफ मतलब कस्ट्रधारी प्रण जो की आपकी द्वी वीच पत्री पादवम पायती है उसमें क्या है जो उस बाइलेटरल लीफ में रंदर प्राय दोनों एपीडर्मिस पर यानि की उपरी और निचली दोनों एपीडर्मिस पर पाये जाते हैं तधा यह है उपरी एपीडर्मिस बड़े आकार की पतली भिक्ती युक्त कोशिकाओं की उपस्तिती को भी प्रकट करती है यह है विशि यूम्हाइए से हमने का समझ में आया एपिध्रमिस है का दिय बीच-बीच-ब पत्री एक पत्री पंगस दोणों में महक्त when प्यो थो कि उपिप्री और निचली अधिशैर्म के रूप में पाई जाती है लेकिन जो प्रश्टेधारी पढ़न होती है उसमें निचली एपीडर्मिस पर रंद्र अधिक संगाया पायाते हैं और ये आवश्चितानुसार एपीडर्मिस जो मल्टी लेयर्ड भी हो सकती है लेकिन इसमें क्या होता है इसमें जो उपरी एपीडर्मिस होती है बच्चो उसमें कहें बड़े आकार की पतली युक्त कोशिकाओं की उपस्तिती भी पाये जाती है किनें कहते हैं बुलीफोम सेल्स आवर्दत कोशिकाओं के करती है वाशपोत सर्जन का नियंत्रण करने का महतपुर्णार करती है अब जो एपीडर्मिस है बच्चो उसको हम ड्र दागराम के दूर समझदे बच्यक इस जिए हम समझते हैं बच्चों ये है l испटी डॉLE का है तो हमने क्या बोला थ हा प्युटिकल युक्त एक परती है सनचना पाई जाती है जो कि सुलक्षणा काम करती है यह जह गई उंपरी यह होगी बच्चों निच्ठी अदिशर न ठीक है निचली अधी चर्म हमने क्या बोला था हम डोर सी वेंटर लिफ की बात कर रहे हैं तो निचली अधी चर्म पर रंदर पाये जाते हैं देखिए यह रंदर स्टोमेटा ठीक है तो एक इस तरही है क्यूटिकल योग तो सुरक्षा के लिए दीवीच पत्री परणों में के निचली अधी चर्म पर स्टोमेटा पाये जाते हैं ठीक यह बात होगी एपिडर्मिस की दीवीच पत्रियों में यह रहे हैं डोर सी वेंटर लिफ में अब एक वीच पत्री पादब में देखिए यह मोनोकोट लिफ का उधारण है तो इसमें क्या है एक परती है क्यूटिकल युक्त अपर और लोर एपिडर्मिस पाए जाती है ठीक है इसमें दोनों तरफ जो रंदर होते हैं बराबर बराबर होते हैं माली जी यह रंदर है तो नीचे भी रंदर पाए जाते हैं ठीक है लेकिन अब इसमें क्या होता है इसमें दिखाने रगाया बच्चों जो इसमें जो अपर एपिडर्मिस है वहाँ पर कुछ कोशिकाय मोटी हो जाती है फूल कर है ना और पतली बिखती युक्त और वास्पोर्ट सजन का नियांतरन करने का काम करती है ठीक है तो उन्हें क्या बोलते हैं मालेजी यह इस्ट्रक्चर है इस टाया पर दिखा रखा है त ठीक है बच्चो क्लियर है एपिडर्मिस हमने पढ़ ली अब हम पढ़ेंगे मीजोफिल एपिडर्मिस के बाद मैं कौन सा भाग पाया था बच्चो मीजोफिल ठीक है अब देखिए यह दोनों एपिडर्मिस के मद्य समवहन शेत्र के अतरिक्त पाये जाने वाला हरित पाते जो है इसने एक साथ बोल दिया है दोनों एपिडर्मिस के मद्य अपर एपिडर्मिस और लोएपिडर्मिस के मद्य हो गया ठीक है उसके मद्य समवहन शेत्र को छोड़कर अपर एपिडर्मिस और लोएपिडर्मिस और यह रहे समवहन शेत्र ठीक है इसको छोड़क जो सारा का सारा जो स्थान है बच्छों, तेके यह जो है, जो भी है, यह क्या कहला है गापका, मीज़ोफिल, यह हो गया वैस्कूलर बंडर, यह हो गया अपर एपिडर्मिस, यह हो गई लोवर एपिडर्मिस, और इनके मद्ध, सम्मेशी दिर्व को छोड़कर पाई जाने वाला जुस्तान है वो के लिए आपका मीजोफिल और ये मीजोफिल जो है हरित लवक युक्त होता है बहुत इंपोडेंट है इसको याद रखेगा ठीक है प्रकास अंसलेशन की प्रक्रिया मीजोफिल में होती है अब देखिए आइसो बाइलेटरल यानि की जो एक बीज पत प्रकार की कोशिकाओं से निर्मित होता है जिनके मद्य अंतर कोशिकी अफकाश अल्प मात्रा में पाया जाते है बचो बहुत इंपोडेंट है ये जो एक बीज पत्री प्रकार होती है या आइसो बाइलेटरल प्रकार होती है उसमें मीजोफिल में किसी प्रकार का बिवे मात्रा में पाए जाते हैं देख लेते हैं यह देखे बच्चों यह जो है मोनोपोट लीफ है ठीक है तो यह ग्रीन जो जो एरिया आपको दिख रहा है सारा का सारा वो क्या कहलता है आपका मीजोफिल यह आपके वेस्कुलर बंडल हो गए ठीक है यह आपकी अपर और लोर एपिडर में सुती है उसके अलावा जो पाए जाने वारा समस भाग है वो हमारा कहके लाएगा मीजोफिल अब इन मीजोफिल कुशका में देखिए अंतर कुशक के इस्थान होते हैं बिलकुल नगर्ण होता है प्लस इसमें हैज़त लवक की उपरस्ति पाए जाती है ठीक है समझ में आगया अब जब जबकी डॉर्सी वेंटर लीफ में उपरी एपिडर्मिस के निकट खंब उतक बनता है तो था निचली एपिडर्मिस के निकट यह स्पंजी उतक का निर्मान करता है जिसकी क कोशिकाओं के मद्य परियाप्त अंतर कोशिक यह स्थान पास नहीं है यह स्थान पाए जाते हैं ठीक है ओगया ना अंतर बच्चों देखिए डॉर्सी वेंटर लीफ में क्या होगा मीजोफिल बिवेदित हैता है उपरी एपिडर्मिस के निकट जो है मीजिकुल सेल्स बिवेदन के द्वारा खंब उतक का निमान करती है पहली सेट टिशू का निमान करत है जबकि निचली अधिचर्म के निकट जो है वो इस्पंजी उतक का निमान होता है ठीक देखिए डाइग्राम में देखिए बच्चों उपरी अधिचर्म की तरफ ये खंबे नुमा जो है कोशिकाओं का निमान होता है इससे उतक बनेगा ठीक है तो उपरी अधिचर्म की तरफ बना क्या आपका खंब उतक पहली सेड पैरेंट काइमा ठीक है और जो नीचे की तरफ बना बच्चों वो है स्पंजी उतक या स्पंजी पैरेंट काइमा ठीक है ये देखिए और जो यह यहां से देखिए बच्चों स्पंजी जो पैरेंट स्थान कम पाए जा रहा है रहा है को समझ में अंतर हो गया नकाव में साथ थो भागं भ्रक होती है दो भागों में बवेदन दश आता है पेला है पैरन काम या खंब और दूसरा थे सपंजी स्पंजी इमें होती हैं प्यूटा अंतर कोशिकां होती कि अस्थान नहीं पाए जाते हैं, बहुत इंपोटेंट है बच्चों, इसको ध्यान रखेगा आप, समझ में आ गया, ठीक है, ये भी इंपोटेंट है, वनस्पति शास्तर बोरिंग नहीं है, ठीक है, इसको आप इंट्रेस्ट से पढ़िए, नेक्स्ट है समवहन पूल, पर्ण के शिराशेत्र में समवहन उतक पाए जाते हैं, ये है बेवस्तित होकर समवहन उतक का निर्मान करते हैं, इसमें उपरी सत्य की और जायलम, ता निचली सत्य की और फ्लोयम अभियब पाए जाते हैं, ये है बंडल शीज से सुदक्षित र देखिए डॉर्सी वेंटर लीफ में आसमान अकार के समवहन पूल पाया जाते हैं ता इनके पूल अच्छा द्विस्तार म्रद्वत्र के कोशिकाया के बने होते हैं जबकि आईसो बायलेटर लीफ में यह समान अकार के समवहन पूल प्रकट करती है जिनके पूल अच्छा द निकल रही थी जो कि समवहन आप उर्ति को दर्शाती है ठीक है तो समवहन उतक क्या है बेवस्तित होकर समवहन पूल का निर्मान करेंगे यह उतक नहीं है समवहन पूल आई है इसमें उपरी सत्य की और जायलम तर निचली सत्य की और फ्लोयम पायता है ठीक है एक्स अपॉन पी कंडिशन इसमें पाय जाती है अतार्त बाहर की तरफ या उपरी तरफ जायलम होगा और निचली तरफ जो है फ्लोयम अभी अभी पाय जाएगा एक्स अपॉन पी की जो है स प्लाइलम और फ्लोएम इसायलम फ्लोएम इनके चार और एक प्लारी सरशना मिलती है जिसे हम बोलते हैं बंडल शीद ठीक है अब काम की बात आई डोर्सी वेंटल लीफ में असमान आकार के समवन पूल पाए जाते हैं और पूल आच्छा द्विस्तार यानिकी जो बंडल शीद होती है वो पैरेंट का एमल टेस्ट सेल्स की बनी होती है देख लेते हैं इसमें आपको अधिक स्पर्श दिखाए देगा देखिए इसको देख लेते चलिए यह जो है जो गहरे कलर से कर रखा है वो है जाइलम उसके नीचे जो है यह है फ्लोयम ठीक है तो उपर हो गया जाइलम नीचे हो गया फ्लोयम एक्स अपोन पी बन गया अपना ठीक अब जाइलम में फ्लोयम के चार और क्या बैजा रहा है यह देखिए यह देखिए बंडलशीत कोश्का है प्याँ जा रही है अब इसमें यह तो हो गया अब लेकिन क्या बोल रहा है कि जो डॉट सी वेंटर लीफ होती है उसमें अकार में भिनता लीवे जो है समवन पूल बैयते हैं मतलब समवन पूल जो है अकार में असमान होते हैं अलग-अलग होते हैं देखिए एक समवन पूल यह है यह आकार में बढ़ा है ठीक दूसरा पूल देखिए अकार में छोटा है structure इस ट्रक्शर मिलेगी एक्स अपन पी की हर में एकस अपन पी मिलेगा लेकिं जो है आकार में बिनता दर्शा आएगा प्लस बहुत महत्पून जो बंडल शीद होती है वो पेरेंट कायमेटरस होती है पेरेंट कायमेटरस पेरेंट कायमेटरस की बनी होती है बहुत इंपोरेंट आई है ठीक है बच्चों पेरेंट कायमेटरस सेल्स की बनी होती है दीवीज पत्री पादप्पो की पर्ण में है प्रकार के समवहन पूल प्रकाट होंगे जिनके पूल अच्छा दविस्तार स्क्लेरंग कायमेटर्स होते हैं देखिए यह इनलार्ज सरके आपको बता रखा है अधरवाइस जो है तेखिए समवहन पूल जो है समान प्रकार के होंगे और जो इसमें जो बंडल शीद होती है बच्छो जो बंडल शीद होती है वो कैसे होती है द्रड होता की है या स्कलेरंग कायमेटर्स होती है बहुत इंपोर्टेंट है यह ठीक है बच्छो तो आज के इस लेक्चर में हमने पर्ण की आंतरी सरशना का अध्यन क्या आइसो बाइलेटरल लीफ और डॉटसी वेंटरल लीफ की सरशना कैसे होती है क्या उनमें अंतर पाई जाते हैं इसका अध्यन जो है बच्चों हम नेक्स्ट जो है लेक्चर में करेंगे वीडियो देखने कली नेवा, थैंक यू